हैदराबाद में हुई रेप की घटना के बाद पूरे देश में आक्रोश का माहौल था, लेकिन उसके कुछ दिन बाद ही हैदराबाद पुलिस के द्वारा चारों आरोपियों को एनकाउंटर किया जाता है, मार गिराया जाता है। और अब इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में दो याचिकाएं दायर की गई है। एक याचिका सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील जीएस मणि ने दायर की है और दूसरी याचिका एमएल शर्मा ने दायर की है। इन दोनों का कहना है कि यहाँ पर जो इनकाउंटर किया गया है, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन की अनदेखी की गई है, जो कि पूरी तरीके से गलत है। जिन पुलिस वालों ने इनकाउंटर किया है उनके खिलाफ एफआईआर होना चाहिए, जांच एजेंसी से जांच होनी चाहिए और जिन नेताओं ने इसका समर्थन किया है एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग का, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। इसके अलावा गैग रिपोर्टिंग यानी कि एक तरफा रिपोर्टिंग मीडिया के बैन करना चाहिए, इस तरीके की मांग की गई है। हालांकि इस मामले में सोमवार को सुनवाई की मांग की गई है। अब देखना होगा कि क्या इस मामले में सोमवार को सुनवाई होती है या फिर नहीं होती है। मैं सुचित्रा मुखर्जी, टोटल न्यूज़ के लिए दिल्ली से वीडियो जर्नलिस्ट संदीप के साथ।